डे 29 आप अपनी CommunicationSkills को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं? तो आज हम बात करने वाले हैं practising fluent speaking. Well, speaking fluently और कॉन्फिडेंटली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक अच्छी कम्युनिकेशन के लिए। जितनी ज़्यादा आप कॉन्फिडेंट साउंड करोगे, आपकी कम्युनिकेशन किसी के साथ उतनी ही अच्छी होगी। तो देखते हैं ऐसे स्टेप्स जिसके थ्रू आप एक फ्लुएंट स्पीकिंग को डेवलप कर सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है प्रैक्टिस रेगुलरली। जितना हो सके अपने फ्रेंड्स, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ स्पीकिंग की प्रैक्टिस करें। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपका कॉन्फिडेंस उतना ज़्यादा बढ़ेगा। Second is think in target language. इसका मतलब ये है जिस भी लैंग्वेज में आप अपनी स्पीकिंग को इंप्रूव करना चाहते हैं उस लैंग्वेज के अंदर जाके सोचें, इससे आपके सेंटेंसेस जल्दी बनेंगे। थर्ड है एक्सपैंड योर वोकैबुलरी। आप जितनी ज़्यादा वोकैबुलरी सीखेंगे आपकी स्पीकिंग उतनी आसान होती चली जाएगी, क्योंकि नए वर्ड से आप अपनी कम्युनिकेशन आराम से कर पाएंगे। नेक्स्ट इज जितना हो सके उतने सिंपल सेंटेंसेस को यूज करें और ग्रेजुअली डिफिकल्ट या कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंस की तरफ मूव करें। Next is to pause and take time. आ, ऊ, ये फिलर्स यूज करने से ज़्यादा बेटर है कि आप पॉज ले लें और अपने दिमाग को समय दें नए वर्ड्स को सोचने के लिए। नेक्स्ट इज प्रोनाउंसिएशन। अगर आपको कोई वर्ड की प्रोनाउंसिएशन नहीं पता, गूगल पे जाके उसकी प्रोनाउंसिएशन को चेक करें। हमेशा अपनी स्पीकिंग को रिकॉर्ड करें, बाद में उसे सुने देखने के लिए आपने कहाँ गलतियां की हैं। आज की एक्टिविटी में आप अपनी एक दो मिनट की वीडियो रिकॉर्ड करें और फिर उसे बाद में ध्यान से सुनें।